सभी साथियों को जय भीम। जितने भी साथी है, जैसा कि मैंने कहा था कि मैं लाइव आ रहा हूँ, तो साथियों अभी जस्ट अभी मैं फ्री होके अभी आया। साथियों जितने भी साथी हैं हमारे, जो 96 जो साथी हैं, सबसे पहले मैं उनको मैं क्रांतिकारी सैल्यूट करता हूँ, जिन्होंने समाज के लिए, अपने समाज की शान के लिए उन्होंने अपने निजी हित को छोड़कर और समाज के लिए जो आज जेल जेल गए, उनके साथ में किस प्रकार की प्रताड़ना हुई मैंने देखा उस चीज़ को। और उसके बाद भीम आर्मी के संस्थापक बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद, राष्ट्रीय अध्यक्ष बड़े भाई वीरेंद्र सिंह जी, इनको बड़ा क्रांतिकारी जय भीम, जिन्होंने पूरे देश के अंदर बहुजन समाज को एक कर दिया और ये नीली क्रांति का आगाज कर दिया कि आज का युवा, आज का बहुजन मिशनरी साथी अब बिल्कुल सहन करने वाला नहीं है। साथियों, अभी हम लोग दिल्ली में हैं और अभी जस्ट चंद्रशेखर भाई आज़ाद और जितने भी साथी हैं, उन सभी साथियों को जो यहाँ की प्रशासन है, मोदी सरकार है, इतनी डर गई थी कि उसने जो साकेत जो कोर्ट है वहाँ पर बेल के लिए केस फायर होना था, लेकिन वहाँ से हटकर यहाँ पर हुआ। उन्होंने पूरा सिस्टम चेंज कर दिया। उसके बाद फिर यहाँ साकेत जो पुलिस थाना है, साकेत पुलिस थाना में हमारे 96 जो हमारे साथी हैं, बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद है, पूरी टीम को यहाँ पर लाया गया और यहीं पर आ, केस फायर हुआ और यहीं पर पेशी हुई, यहीं पर जज आया था जेल में। साथियों, बहुजन समाज और भीम आर्मी का ये खौफ है कि अब आ, जो थाने हैं वो भी अब कोर्ट बनने लगे हैं। तो कहीं ना कहीं साथियों ये आप सभी का जज्बा है और हमारे जो साथी हैं, पूरे देश के जो साथी हैं, अलग अलग राज्य से, अलग अलग जिलों से जो यहाँ पर आए और वो आज जेल में बंद हैं, उनके परिवार वाले चिंता ना करें। भीम आर्मी के प्रदेश प्रभारी, दिल्ली प्रभारी सुजीत सम्राट और उनकी पूरी टीम ने ये ठान लिया है कि उनके सभी के केस वो लोग लड़ेंगे और फ्री ऑफ कॉस्ट, एक भी रुपया किसी भी व्यक्ति को देने की जरूरत नहीं है। ये बड़े भाई सुजीत सिंह मतलब सम्राट ने कहा है। तो साथियों, बिल्कुल टेंशन ना ले। अभी जैसे कि उन्होंने कहा, साथियों, बहुत विडंबना का समय है कि हमारे जो साथी हैं, जिन्होंने अपने घर से निकले थे और वो तो ये सोच के आए थे कि बिल्कुल चाहे आज जान क्यों न चली जाए, लेकिन हम लोग पीछे हटने वाले नहीं हैं। साथियों, पूरे देश के जितने साथी हैं, अपने अपने शहरों में, अपने अपने जिलों में और अपने अपने संभागों के अंदर डीआईजी, डीएम, एसपी सभी को ज्ञापन दें। और साथियों, इस केस में हमारा जो मंदिर है गुरु महाराज का, रविदास महाराज का, उस मंदिर को इन लोगों ने तोड़ दिया और उसको बचाने के लिए जब हमारे लोग सड़कों पर निकले तो इन्होंने इन्हीं के गुंडे उस भीड़ में भेजे और उस भीड़ में भेजकर बसों में तोड़ा, तोड़ मतलब तोड़ फाई करवाई, असंवैधानिक काम काम करवाया। पुलिस ने भीड़ को उकसाया। साथियों, कहीं ना कहीं ये असंवैधानिक काम है और पुलिस और मोदी सरकार के नुमाइंदों ने हमारे भाइयों पर इतनी धाराएँ लगाई कि वो धाराएँ खत्म हो गई। कम से कम हमारे भीम आर्मी के जितने भी साथी हैं, बड़े बड़े चंद्रशेखर आजाद, वो सभी के ऊपर तेरह धारा लगी है, थर्टी, तेरह धारा। इतनी धारा लगने के बाद भी बड़े भाई चंद्रशेखर आजाद ने गाड़ी में से वही यही कहा कि मंदिर वही बनेगा। और उनके हौसले को मैं सलाम करता हूं जिन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया और पूरे देश में ये आगाज कर दिया नीली क्रांति का कि अब बहुजन समाज, अब बहुजन समाज रुकने वाला नहीं है। साथियों, हम लड़ेंगे। मैं हमारे मध्य प्रदेश के साथी, तीन साथी हमारे जो कि साथियों नेटवर्क प्रॉब्लम होने के कारण बार बार डिस्कनेक्ट हो रहा है और बहुत सारे साथी कॉल भी कर रहे हैं। साथियों, जितने भी साथी हैं वो इस बात को ठान लें कि एक एक बंदा जो जेल के अंदर गया है, सबसे पहले हम लोग उन्हीं के लिए लड़ाई लड़ेंगे, हम लोग उन्हीं को जेल से बाहर करवाएंगे। उनके परिवारों को मैं खुद आश्वासन देता हूं, मैं खुद अपील करता हूं कि आपका बच्चा, आपका भाई, आपका बेटा हमारा भाई है, हमारा खून है। आज समाज के लिए अगर वो लोग जेल गए तो वो एक क्रांतिकारी हैं, वो एक महापुरुष हैं, जिन्होंने एक इस ऐतिहासिक काम के लिए अपनी जान की बाजी तक गंवा दी। तो साथियों, उन्होंने अपनी जान से बढ़कर इस चीज को देखा, तो हम उनको सलाम करते हैं और सबसे पहले हम उनको निकालने का बाहर काम करेंगे। साथियों, जितने भी साथी हैं, हमारे जम्मू कश्मीर के साथी पवन कुमार जी, जो कि बहुत एक्टिव कार्यकर्ता हैं, आज उनको भी देखा मैंने, तो वो भी इस केस में अंदर हैं। तो हम लोग सभी साथियों को बाहर निकालेंगे। लेकिन ये दिल्ली सरकार, ये मनुवादी सरकार और ये पुलिस प्रशासन, हमारे कुछ साथी ऐसे हैं जिनका अभी तक अता पता नहीं चल रहा है। 96 के अलावा बहुत सारे साथी ऐसे हैं जिनके घर वाले आज आए थे और वो लोग गायब हैं। तो साथियों, हम लोग उसके लिए भी अपील कर रहे हैं हम उनके लिए भी हम लोग केस फायर कर रहे हैं कि भाई आखिर ये लोग न पुलिस कस्टडी में हैं, न ही घर गए हैं, तो ये लोग आखिर कहाँ गए हैं? इन लोगों ने, हो सकता है कि ये लोग हमारे साथियों को मार दें, हो सकता है कि ये ये लोग हमारे साथियों को गायब करवा दें, आखिर वो लोग कहाँ हैं? तो उनके उन, उनके लिए सरकार काम करे। आगर ज़िले से आगर ज़िले से हमारे तीन साथी मेरे साथ आए थे मध्य प्रदेश से, वो तीनों साथी अंदर है, मैं उनसे मिलकर आया हूँ आज और उनको बोला है कि आप लोग डरे नहीं, हम लोग आपके साथ खड़े हैं और आपको बाहर निकल कर ही मानेंगे। चंद्रशेखर आज़ाद भाई ने बोला कि मंदिर वहीं बनेगा, चाहे इसके लिए कुछ भी हो जाए। साथियों, ये हमारे साथी भी, इनको भी क्रांतिकारी जय भीम, जो देवली और कांगनी खेड़ा के निवासी हैं। मेरा खुद जो जहाँ से मैं इलेक्शन फाइट किया था, चुनाव लड़ा था 2018 में विधानसभा का, इन साथियों ने बहुत सपोर्ट किया और आज भी ये साथी सपोर्ट कर रहे हैं। मैं पूरी आगर की, पूरी मालवा की, पूरी मध्य प्रदेश की भूमि को उन माताओं को सलाम करता हूँ जिन्होंने 2 अप्रैल में भी अपने बच्चों को शहीद शहीदी मतलब करवाया समाज के लिए। और आज भी आज भी मध्य प्रदेश के जो साथी है दिल्ली के अंदर यहाँ पर हमारे बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद के साथ में जेल में है। तो साथियों, हम उस उस भूमि से आते हैं जहाँ पर बहुजन समाज को एक सूत्र में बांधकर हर चीज के से अवगत कराने वाले बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पैदा हुए। हम लोग उस भूमि से आते हैं तो हमें फक्र होना चाहिए कि हम उस भूमि में पैदा हुए, मध्य प्रदेश की उस धरती में पैदा हुए जहाँ से बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जन्म लिया। और हम उनके लिए लड़ रहे हैं जिन्होंने, जिनकी बड़ी बड़ी बातें सिकंदर लोधी जैसे जो शासक थे, बड़े बड़े राजा थे उस जमाने में, उस जमाने में बड़े बड़े राजा उन, उनकी बात को सुनते थे। संत रविदास महाराज के लिए हम लोग इकट्ठा हुए और लड़ेंगे। साथियों, जितने भी साथी हैं, मैं आप सभी साथियों से ये अपील करता हूँ कि आप सभी साथी अपने अपने क्षेत्रों में तैयारी करें बड़े बड़े ज्ञापन की, बड़े बड़े धरनों की, क्योंकि ये सरकार मानने वाली नहीं है। चाहे हम लोग कुछ भी हो जाए, हम लोगों को मंदिर वही बनाएँगे हम लोग। अभी तो ये नीली क्रांति का आगाज है। नई दिल्ली में रामलीला मैदान में इतने कम समय में 9 तारीख को डिसीजन आता है, 10 तारीख को मंदिर तोड़ा जाता है और 11 तारीख के दिन ये आगाज हो जाता है कि हम लोग 21 तारीख को इकट्ठा होने वाले हैं। और इन 10 दिनों के अंदर इतनी बड़ी भारी पब्लिक, ऐतिहासिक पब्लिक ना आज तक इकट्ठी हुई है ना होगी कभी, भविष्य में हो सकती है, लेकिन अभी तक इतनी पब्लिक, इतने अनुयायी अभी तक इकट्ठे नहीं हुए। उन सभी साथियों ने अपने घर से सिर्फ इसीलिए आए थे कि हमें गुरु महाराज का मंदिर बनवाना है। साथियों, आप सभी को मेरा क्रांतिकारी जय भीम। और इतनी जो साथी हैं, भारी संख्या में आए, शायद ही आप लोगों ने ऐतिहासिक काम किया है। और ये लोग ऐतिहासिक काम इसलिए होगा कि ये हमारे गुरु महाराज का, हमारे इतिहास बचाने का काम है। साथियों, आप सभी साथी जुड़े और समय भी काफ़ी हो गया, लेकिन हमारे सम, हमारे सामने समय की कोई इतनी बड़ी वो नहीं है, क्योंकि हम लोग मिशनरी है, हम लोग समाज के लिए लड़ रहे हैं, तो हमारे लिए क्या दिन क्या रात, बिल्कुल नहीं। हम लोग सिर्फ सिर्फ आपके लिए, अपनी जान तक, इस समाज के लिए, महापुरुषों के लिए, इतिहास के लिए हम अपनी गर्दन कटवा देंगे। आज चंद्रशेखर भाई आजाद ने और बड़े भाई विनय रतन सिंह जी ने, दोनों ने एक ही सुर में कहा कि मंदिर वहीं बनेगा। और ये जो पुलिस है, दिल्ली पुलिस है, बहुजन समाज के ऊपर इतने गंभीर रूप से, इतने निंदनीय रूप से व्यवहार कर रही है कि हम कुत्ते हैं, हमारे लोग कुत्ते हैं, हमारे लोग भेड़ बकरियाँ हैं, जो तुम लोग उनके ऊपर डरा डरा के उनको भगा रहे थे। हमारा एक साथी है सामंत, सामंत प्रधान, जो बिहार से चलकर आया था, उस साथी को सिर्फ इसलिए मारा गया आज साकेत, साकेत थाने के अंदर, साकेत पुलिस जो है दिल्ली पुलिस है, क्योंकि उस साथी ने चंद्रशेखर भाई जब आए थे तो उन्होंने, उसने जय भीम कर दिया। तो क्या जय भीम करना अपराध है? जय भीम करने पर उस हमारे सामंत चौ, सामंत प्रधान को जो बिहार से चलकर आया था, उस साथी को इतना मारा, 20 से 25 पुलिसों ने पकड़कर मारा उसको और अंदर ले गए और 2 घंटे के अंदर छोड़ा उसको। तो ये पुलिस क्या जय भीम करना भी हमें बंद कर देगी? साथियों, इनके खिलाफ भी हम लड़ेंगे। ऐसे पुलिस अधिकारियों को सस्पेंड करवाना है। जितने भी जहां जहां भी हमारे बाबा साहब का अपमान करते हैं, हमारे जय भीम का अपमान करते हैं, उनको भी बाहर फेंकना है। साथियों, आज आप सभी साथी सहयोग कर रहे हैं और मैं चाहता हूं कि आप सभी साथी पूरे पूरे देश से इस मिशन को कमजोर ना होने दें, क्योंकि साथियों, अगर हम इस लड़ाई में पीछे रह गए अब, तो साथियों ये मंदिर कभी नहीं बनेगा। मंदिर का सवाल नहीं है, मंदिर हमारे विचारों का है, हमारी विरासत का है, हमारी विरासत का। साथियों, तो साथियों तैयारी करें आप सभी लोग। और अभी मैं ये दिल्ली पर मौजूद हूँ, मध्य प्रदेश के जितने भी साथी हैं, मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि हमारे साथियों के साथ हम लोग सुरक्षित, सभी जो 96 हमारे जो साथी है, सभी को हम लोग जल्दी बाहर करवाएंगे। अरे यार, हमारे भीम आर्मी के प्रदेश प्रभारी, प्रदेश अध्यक्ष चंदन कुमार पासवान जी, जो कि उनको भी वहाँ पर लट पड़ी है, पुलिस के द्वारा। और एक और हमारे मध्य प्रदेश के साथी सागर बगाना, उनको भी लट पड़ी है आज। इसीलिए ये लट पड़ी है क्योंकि ये लोग चाहते नहीं कि हम लोग हम हमारे जो चंद्रशेखर भाई हैं उनके साथ खड़े रहें। ये आवाज़ दबाना चाहते हैं, नीली नीली क्रांति की जो आवाज़ है उसको दबाना चाहते हैं ये लोग। तो हम दबने वाले नहीं हैं। तुम एक लट मारोगे, हम सौ लट खाने की ताकत रखे रखते हैं साथी, और ज़रूरत पड़े तो हम मार भी सकते हैं। हम लोग सिर्फ इसीलिए चुप हैं कि हम बाबा साहब के संविधान का पालन करते हैं, हम बाबा साहब की जो गाइडलाइन है उसके हिसाब से चलते हैं। तो मजबूर ना करो हमको, नहीं तो हम लोग दिल्ली तो क्या पूरा देश बंद कर सकते हैं। अभी तो, तो दिल्ली की सड़कें जाम हुई थी। अगर बाबा साहब ने जो हमें राइट्स दिए हैं, जो हमें अधिकार दिए हैं हमारी विरासत को बचाने के लिए, हमें हमारे गुरु महाराज को बचाने के लिए, तो हम पूरे देश की सड़कें भी जाम करेंगे। जल्द ही ये मनमोहन सरकार, मोदी सरकार सुन ले कान खोल कर। और उन सभी साथियों का साधुवाद, उन सभी साथियों को मेरा क्रांतिकारी जय भीम, जो साथी यहाँ पर दिल्ली में आकर सड़कें जाम किया और अपने महापुरुषों को बचाने के लिए आज जेल में है, उन सभी साथियों को भी मेरा बहुत ग्रांड सैल्यूट। क्योंकि साथियों, आप जैसे साथी ही इस समाज को आगे ले जा सकते हैं। और यहाँ पर जो दलाल जिस प्रकार की बातें कर रहे थे कि यहाँ पर यहाँ पर जो साथी मारे गए हैं, लेकिन साथियों हमारे एक भी साथी की जान माल की हानि नहीं हुई है, कोई भी साथी नहीं मरा है। मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूँ। यहाँ पर सभी लोग सुरक्षित हैं और कुछ साथी अभी लापता हैं, तो हो सकता है वो साथी अपने घर पहुंच जाएं जल्दी से। अगर आपके घर पे नहीं आते एक दो दिन में तो फिर आप संपर्क करें, उनके खिलाफ पुलिस पुलिस के खिलाफ हम लोग कार्रवाई करेंगे कि भाई हमारा बच्चा आखिर कहाँ गया। पुलिस पुलिस की जो कार्रवाई है उस कार्रवाई के रवैये को देखते हुए सभी साथी मेरा क्रांतिकारी जय भीम। और समय काफ़ी हो चुका है और मैं अगली कड़ी में फिर आपसे लाइव आऊँगा और जुड़ूंगा। तब तक के लिए आप बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद, बड़े भाई वीरेंद्र रतन सिंह जी को और पूरी टीम को छुड़वाने के लिए आप अपने क्षेत्रों में ज्ञापन दें। और चौदह जो आज यहाँ के जज ने, यहाँ के प्रशासन ने, जुडिशरी ने हमारे भाइयों को चौदह दिन की जो तिहाड़ जेल में जुडिशरी का जो ऑर्डर दिया है, उसके खिलाफ भी हम लोग बेल एप्लीकेशन करने वाले हमारे प्रभारी दिल्ली के, के प्रदेश प्रभारी सुजीत सम्राट सिंह जी और राहुल नागपाल जी, कनिष्क और अपने हिमांशु वाल्मीकि जी, सभी साथी तैयारी कर रहे हैं और जल्द ही हमारे बड़े भाई चंद्रशेखर भाई आज़ाद बाहर होंगे और पूरे पूरी टीम जो 96 हमारे जो क्रांतिकारी योद्धा हैं वो सभी बाहर होंगे। और फिर एक बार फिर हम लड़ाई लड़ेंगे मंदिर के लिए और वहीं बनेंगे मंदिर, तो वहीं बनाएंगे चाहे कुछ भी हो जाए। अब।
तो साथियों, आप सभी साथियों को जय भीम। और इसी तरह आप समाज का अपने महापुरुषों की विचारधारा पर चले और समाज का साथ पकड़कर साथ देकर चले, क्योंकि साथियों अब हमें एकजुट होना बहुत जरूरी है, नहीं तो ये मनवादी सरकार हमारा धीरे धीरे हमारे कानून खत्म करती जा रही है। सभी साथियों को मेरा जय भीम, जय भीम आर्मी, जय संविधान।